हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों, आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित सप्ताह बाईस कक्षा पाँच की वर्कशीट। तो बच्चों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज का उपविषय है बच्चों दसवां और सोवा भाग। पहला प्रश्न है बच्चों, खाली स्थान भरे। तो आपको बताना है कि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो बच्चों एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं। और एक सेंटीमीटर में कितने मीटर होते हैं? तो एक सेंटीमीटर में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एक मीटर होते हैं। इसी तरह एक सेंटीमीटर में कितने मिलीलीटर हो, मिलीमीटर होते हैं? तो ये होते हैं दस मिलीमीटर। एक मिलीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो एक मिलीमीटर में ज़ीरो पॉइंट एक सेंटीमीटर होते हैं। तीन पॉइंट चार पाँच मीटर में कितने मीटर और कितने सेंटीमीटर होंगे? तो बच्चों तीन पॉइंट चार पाँच में तीन मीटर और पॉइंट चार पाँच सेंटीमीटर होंगे। अगला है एक मीटर प्लस दो तीन सेंटीमीटर में कितने मीटर होंगे? तो ये होंगे एक पॉइंट दो तीन मीटर। अगला है बच्चों, नीचे स्केल पर दी गई वस्तुओं की लंबाई मापकर दिए गए स्थान पर लिखें। अब देखिए बच्चों, आपको इन वस्तुओं की लंबाई मापनी है। इस पेंसिल की लंबाई खाली स्थान सेंटीमीटर और खाली स्थान मिलीलीटर है। तो देखिए बच्चों, इसकी लंबाई हमें बतानी है, ठीक है। तो देखिए इसकी लंबाई कितनी होगी? तीन सेंटीमीटर, ठीक है, तीन सेंटीमीटर, एक दो तीन चार पाँच छः, छः मिलीमीटर, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे तीन सेंटीमीटर और छः मिलीमीटर है। इसे हम कितने सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं? इसे हम तीन पॉइंट छः सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। इसी तरह बच्चों देखिए अगला है, इस भिंडी की लंबाई कितने सेंटीमीटर और मिलीलीटर होगी? तो देखिए बच्चों यहाँ इसकी लंबाई है सात और ये एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन, तो सात सेंटीमीटर और तीन मिलीमीटर। इसे हम कितने सेंटीमीटर लिख सकते हैं? इसे हम सात पॉइंट तीन सेंटीमीटर लिख सकते हैं। अगला है बच्चों, इस कील की लंबाई कितने सेंटीमीटर और कितने मिलीमीटर होगी? तो देखिए बच्चों इस कील की लंबाई होगी दो सेंटीमीटर और यहाँ नौ मिलीमीटर। इसे हम दो पॉइंट नौ सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं।
अगला है बच्चों, दिनेश को दो मीटर की लंबाई तक पहुँचने के लिए 45 सेंटीमीटर और बढ़ना होगा। दिनेश की लंबाई कितनी होगी? तो देखिए बच्चों, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ठीक है, आप सभी को ये पता है। तो दो मीटर में कितने होंगे? दो मीटर में दो सौ सेंटीमीटर, ठीक है। तो बच्चों देखिए, दो मीटर की लंबाई तक पहुँचने के लिए 45 सेंटीमीटर और बढ़ना होगा। तो यहाँ हम लिखेंगे 200 सेंटीमीटर, उसमें से 45 बढ़ना होगा, यानी कि दिनेश की लंबाई कितनी होगी? तो 200 में से हमने 45 निकाला तो एक, एक पॉइंट पचपन मीटर उसकी लंबाई होगी, ठीक है बच्चों। अगला है बच्चों, मल्लापुरम के स्कूल का खेल दिवस हुआ। लंबी कूद में पहला बच्चा, पहले पाँच बच्चों का परिणाम निम्न प्रकार है। टीना देखिए तीन पॉइंट पचास मीटर, मीना चार पॉइंट जीरो पाँच मीटर, रेहाना चार पॉइंट पचास मीटर, अनु तीन पॉइंट जीरो पाँच मीटर, अमीना तीन पॉइंट तीन पाँच मीटर। निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। रेहाना अनु से कितने मीटर और सेंटीमीटर ज़्यादा लंबा कूदी? तो रेहाना अनु से देखिए कितना कूदी, ये चार पॉइंट पाँच जीरो और ये तीन पॉइंट जीरो पाँच। तो ये देखिए अनु से कितना ज़्यादा कूदी होगी, एक मीटर और पैंतालीस सेंटीमीटर। टीना कितना मीटर और कितना सेंटीमीटर लंबा कूदी? तो टीना तीन मीटर और पचास सेंटीमीटर लंबा कूदी। अमीना मीना से कितना मीटर और सेंटीमीटर लंबा कूदी? तो देखिए बच्चों, अमीना मीना से कितना सेंटीमीटर लंबा कूदी? जीरो मीटर और सत्तर सेंटीमीटर कम लंबी कूदी। मीना और अन्नू मिलकर कितना मीटर और सेंटीमीटर कूदी? तो मीना और अन्नू कितना सेंटीमीटर और मीटर कूदी? तो बच्चों ये होगा सात मीटर और दस सेंटीमीटर लंबी कूदी। पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर आने वाले नाम स्टैंड पर लिखें। तो देखिए बच्चों, आपको यहाँ बोला है पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर आने वाले नामों को स्टैंड पर लिखें। तो देखिए बच्चों, पह, पहले पे है रेहाना, वो पहले स्थान पर आई है, दूसरे पर मीना और तीसरे पर टीना, ठीक है। अगला है जीवन कौशल तापमान। थर्मामीटर थर्मामीटर में कितने से कितने डिग्री तक अंक दिए गए हैं, चित्र में देखकर बताओ। तो देखिए बच्चों, इसमें फ़ारेनहाइट पैमाने पर यहाँ लिखेंगे फ़ारेनहाइट पैमाने पर चौरानवे, छियानवे, अट्ठानवे, सौ, एक सौ दो, एक सौ चार, एक सौ छः और एक सौ आठ। सेल्सियस में सेल्सियस पैमाने पर पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस और इकतालीस। तो देखिए बच्चों, ये फ़ारेनहाइट है और ये सेल्सियस है। इस तरह से हमें इसे लिखना है। अगला है हमारा शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो बच्चों, सामान्य तापमान होता है या तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, सेल्सियस में इतना होगा, फ़ारेनहाइट में अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है बच्चों। अगला है अपने शरीर का तापमान मापकर नोटबुक में लिखो। तो बच्चों, आप सभी को ये दिया गया है, आप सभी को अपना तापमान मापना है और यहाँ लिखना है। जैसा मेरा है अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला है यदि थर्मामीटर में मापने पर आपके शरीर का तापमान एफ डिग्री फ़ारेनहाइट डिग्री सौ आता है तो इसका क्या अर्थ है? इसका मतलब है कि व्यक्ति को बुखार है। तो यहाँ लिखेंगे व्यक्ति को बुखार है। अगला है बच्चों संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। हम अपने विचारों के वशीभूत हैं, अगर हम अपनी सोच नहीं बदल सकते तो हम कुछ भी नहीं बदल सकते। खाद्य रंग पीला, पीले रंग का खाद्य पदार्थ खाएं। उदाहरण के लिए केला, पीली दाल आदि। परिवार के साथ समय खेल, टिक टैक टो, चिड़िया उड़, अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलें। गतिविधि, पौधों को पानी देना। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। को अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है।
बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सभी मेरे साथ मेरे चैनल पर बने रहिए, वीडियोस को देखते रहिए। Thank you students.